दिल्वालो की शहर दिल्ली इस शहर में खाने भी बरी कमाल के है सो आगए हम इस शहर के अलग-अलग किसम के खाने के मज़े लेने कहते हैं कोई भी अच्छे काम का शुरुवात मीठे से किया जाता है सो क्यों ना हम भी आज कुलाब चामून से शुरू करें सो दिस कुलाब चामून इस ओनली एड 20 रुपीज पो फो पीसे और अभी हम है जमा मज़ित के गली में उसके बाद हमने ट्राई किया महबबत का शर्बत सो ये महबबत का शर्बत बहुत ही सदा स्वादिश्ट है और इसका भी प्राईज है 20 रुपीज एक क्लास का थंडा थंडा महबबत का शर्बत उसके बाद मैं आई हो यहां के फेमस कबाब खाने के लिए और ये एक प्लेट कबाब का प्राईज है 50 रुपीज उसके बाद हम आये यह फेमस दुकान नास तंदोरी यहां पर बहुत ही टेस्टी टेस्टी कबाब्स और चिकन बिर्यानी मिलती है यह दुकान जमा मजजित के ठीक पीछे तरफ है और आप देख सकते हो कितना भीरे इस शगा में यह बहुत की टेस्थी खाना यहां पर मिलता है यहां पर सब कुछ मिलता है चिकन, मीट, फिश, फ्राइ, बिर्यानी, सब कुछ और यह नास तंदोरी बहुत ही जदा फेमस है और यह एक प्लेट बिर्यानी का कॉस्ट है 100 रुपीस उसके बाद मैं आयो यह लसी पीने के लिए and can you guys guess the price of this लसी यह लसी एक क्लास का प्राइज सिर्फ 10 रुपे है सिर्फ 10 रुपे and guys यह लसी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है so guys अभी मैं आई हूँ पहार गंच के एक फेमस धाबा में and यह धाबा फेमस है ठालीस के लिए so चलिए अंदर एन हम देखते हैं यहाँ का खाना so यहाँ पे बहुत तरीका के खाना है so मैं यहाँ का special थाली ओरर कर रही हूँ पनीर थाली so मैं आपको दिखा दीती हूँ मुझे क्या-क्या मिला है so पहले तो सलाड फिर यहाँ पे कुल्चा फ्राइड राइज यह अदही फिर यहाँ पे राजमा के सबजी भी मिला है पनीर के सबजी मिला है और एक मिक्स वेज मतलब यह 150 में बहुत साधा है and मैं यहाँ पे आई हूँ अकेले लेकिन यह मेरे लिए खाना एक्दम पॉसिबल नहीं है so जितना ट्राइ करूंगी खा के फिर मैं पैक करके होटल वापस लेके जाने वाली हूँ guys खाना खतम ही नहीं हो पाड़ा है मैं बहुत कोशिश कर रही हूँ सब खाना काने के लिए but it's not possible एक जन के लिए and trust me खाना बहुत जादा टेस्टी है and price भी बहुत कम है 150 में इतना कुछ like मुझे कुल्चा पाच्छे कुल्चा मिला राइस मिला सबजी मिला दही मिला मतलब पुड़ा पेटफुल so मैं यहां कि famous कुल्चा पनीर कुल्चा और गोबी कुल्चा खाने के लिए पहार गण्च में मेरे होटल की ठीक सामने ही में आ चुकी हूँ and यह थाली अब देख सकते हो यह भी बहुत स्वादिश है यह छोटा सा एक खाने का जगा है लेकिन त्रस्ट में गाईज बहुत सादा ही स्वादिश्ट है and इसका प्राइज 90 या फिर 80 सम्धिंग था and आप सबको यहां का famous देली का कुल्चा तो ट्राइक करना ही चाहिए यह सबसे ज़ादा टेस्टी है and हमारे आसाम में मुझे तो ऐसा कुल्चा कभी भी खाने को नहीं मिला so I am very happy at last मैं देली के एक थाबा में यह रोठी और यह डाल तर का ट्राइक कर रही हूँ and यह भी बहुत सादा ही टेस्टी है इसी के साथ मैं यह वीडियो एंड करूंगी and thank you so much for watching this video